हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं वो एक लव रीडिंग होगी और उसका टॉपिक है क्या चल रहा है आपके रिलेशनशिप में, ओके। और सारी बातें जो मुझे यहाँ पे दिखेगी वो मैं बताऊंगी, ठीक है। एक जनरल रीडिंग आपके लिए करने जा रही हूँ, तो मेरे साथ बने रहिए। चलिए देखते हैं क्या चल रहा है आपके रिलेशनशिप में। ओके, स्टार्ट से स्टार्ट करते हैं गाइस। सबसे पहले एनर्जीज देखूंगी मैं कार्ड्स में क्या चल रहा है, ठीक है, और आगे क्या होने वाला है वो भी हम चेक कर लेंगे, ठीक है। उनका एक्शन क्या होगा वो भी हम चेक करेंगे, ठीक है। आपके रिलेशनशिप में क्या चीज़ें हैं वो हम कार्ड्स के द्वारा निकालते हैं, ठीक है। सबसे पहले गाइस ये जनरल रीडिंग है और सभी के लिए है, ठीक है। मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं। चलिए एक कार्ड आ चुका है हमारे पास, नहीं टू कार्ड्स आए हैं, ठीक है। ये तो बहुत सारे हैं। ओके, क्या चल रहा है यूनिवर्स, जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं उनकी लव लाइफ में क्या चल रहा है। ओके गाइज, मेरी मंथली रीडिंग ज़रूर चेक कीजिएगा, ठीक है। वो इंडिविजुअल सभी साइंस के लिए, ठीक है, अलग अलग बनाई हुई है। चलिए देखते हैं क्या चल रहा है। सबसे पहले टेक एक्शन, तो मैंने अभी कहा था कि हम एक्शन भी देखेंगे, तो और सबसे पहले हमारे पास एक्शन का टाइम है, किसी को लगता है, ठीक है। जॉब इशू, ठीक है, समझ गए होंगे आप, या तो आपको जॉब की प्रॉब्लम है या फिर आपके पार्टनर को है, ठीक है। चीट, कोई चीट कर रहा है, ठीक है, या किसी को लग रहा है कि मेरे से चीट हो रहा है। डिवोर्स, डिवोर्स आपकी रिलेशनशिप में है, किसी को डिवोर्स चाहिए किसी से, ठीक है। मीटिंग, कोई मीटिंग करना चाहता है, ठीक है। रेडी फॉर समथिंग, कोई चीज़ होने वाली है बहुत जल्द, ठीक है। रेस्ट पोजीशन, कोई रेस्ट पोजीशन पे है, ठीक है। ओके, ये चीज़ें आपके रिलेशनशिप में कुछ ना किसी भी तरह से मैच कर सकती है, तो आप उसी तरह से लीजिएगा, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। एनर्जी ऑरेकल से देख लेते हैं क्या चल रहा है, एनर्जीज़ क्या हैं, आपके पार्टनर की एनर्जीज़ क्या हैं, क्या सोच रहे हैं वो रिलेशनशिप के बारे में। एनर्जीज़ बताइए यूनिवर्स, थ्री कार्ड्स, एनर्जी क्या है उनकी, रिलेशनशिप को लेके क्या सोच रहे हैं। Okay, broken heart, okay, number nine, ठीक है। किसी का हार्ट ब्रोकन हुआ है ऐसा तो लग रहा है, आपके पार्टनर की एनर्जी है तो उनका हार्ट ब्रोकन है, ठीक है। अब किस चीज़ से है, आपने किया है या किसी और ने किया है, देखते हैं। और बताइए यूनिवर्स क्या है, रिलेशनशिप की एनर्जी क्या है। ओके, हमारे पास सेकंड कार्ड है, फर्स्ट चक्रा आर्कएंजल माइकल, ठीक है। एक कार्ड और चाहिए हमें, नंबर थर्टी फाइव है, ठीक है।
ये आने को है, okay. Attachment, okay guys. Bottom में देख लेते हैं हमारे पास वुमेन होल्डिंग अ हार्ट। बिल्कुल क्लियर मैसेज है, मैं समझाती हूँ आप लोगों को, ठीक है। सबसे पहले नंबर्स नोट कीजिए, number nine, number eight, number five और नंबर एट बहुत सिग्निफिकेंट है। इसके अलावा कोई एज किसी की थर्टी फाइव हो सकती है, फोर्टी फोर हो सकती है, ठीक है। या आपके जो डेट है आपकी बर्थ डेट वो नाइन हो सकती है, एट हो सकती है, फाइव हो सकती है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए एनर्जीज़ क्या है आपके पार्टनर की। आपके पार्टनर मुझे लगता है कि यहाँ पे देखिए इन तीन कार्ड्स को देखें तो मुझे लगता है कि आपके पार्टनर का कोई पास्ट रह चुका है, ठीक है, जिससे उनको बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रेक मिल चुका है, उससे उन्होंने बहुत सीख ली है जीवन में। उन्होंने किसी से धोखा खाया है, ऐसा मुझे यहाँ पे कोई चीट करता है, जैसे चीट का कार्ड भी आया था हमारे पास, ठीक है। और किसी से वो पहले धोखा खा चुके हैं आपसे पहले। अब वो चाहते हैं कि ज़िंदगी में कुछ स्टेबल हो जाएं, अपनी स्टेबिलिटी को, करियर को प्रायोरिटी दे रहे हैं। करियर का कार्ड भी आया था, जॉब इशू का कार्ड आया था, ठीक है। किसी को स्टेबिलिटी नहीं है अपने बिजनेस के प्रति, मतलब श्योरिटी नहीं है कि मैं आगे क्या करूँगा, मतलब डर लगता है अपनी इश्यूज़ को सोच के, यानी कि आप तो एक तरफ हैं लेकिन एक अपने जो करियर होता है उसके बारे में जो जो भी प्रॉब्लम है वो वो उनको डरा रही है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। इन्होंने पहले धोखा खाया वो बात अलग है, लेकिन यहाँ पे देखिए स्टेबिलिटी का कार्ड है। ये पर्सन अपनी ज़िंदगी में स्टेबल नहीं हो पाए हैं, चाहे इनकी जो भी एज है वो अभी भी स्ट्रगल कर रहे हैं और जॉब इशू हो सकता है, बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा, मतलब मतलब कोई भी इशू करियर वाइज हो सकता है, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पे इनके कार्ड्स में लग रहा है। उस वजह से बहुत ज़्यादा पजल हैं। हो सकता है कि आपसे ढंग से बात भी नहीं करते हैं, हमेशा गुस्सा में ही रहते हैं और बात तो ढंग से करते हैं, फिर भी इनकी बातों में लगता है कि मतलब इंटरेस्टेड नहीं है पर्सन जो है वो इंटरेस्टेड नहीं है, ऐसा लगता होगा आपको। तो डेफिनेटली इनका इनका आपके प्रति गुस्सा नहीं है, अपनी ज़िंदगी को लेके, अपनी करियर को लेके फ्रस्ट्रेटेड हुए हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। और किसी से भी नहीं, सबसे जब ये बात करते तो थोड़ा गुस्से से, थोड़ा जल्दबाजी में, मतलब कोई जवाब नहीं देना पड़ जाए, इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे आपके पार्टनर की लग रही है। ये अपनी स्टेबिलिटी को प्रायोरिटी देना चाहते हैं फ़िलहाल, और डेफिनेटली आपसे पहले भी इनका कोई हार्ट ब्रेक हो चुका है, ऐसा मुझे यहाँ बिल्कुल क्लियर लग रहा है। अटैचमेंट किस आपसे अटैचमेंट है, लेकिन उसको आपके सामने एक फेस मास्क, मतलब जो लगाते हैं ना फेक फेक चीज़ दिखाते हैं आपको, अंदर से बहुत दुखी हैं लेकिन लगता है कि सब कुछ सही है, आपको दिखाते कुछ हैं और अंदर कुछ और है, ऐसा है। यहाँ पे आपको चीटिंग नहीं है गाइज, आपसे कोई चीटिंग नहीं है, आपसे प्यार है डेफिनेटली। यहाँ देखिए वुमेन होल्डिंग अ हार्ट, आपने इनका हार्ट लिया हुआ है या फिर आप फीमेल है तो आपको हार्ट दिया हुआ है इन्होंने, जो भी आप, आप प्यार आपसे है, डेफिनेटली प्यार आपसे, लेकिन ये अटैचमेंट जो किसी से फील करते हैं अभी भी, या फिर कोई कार्मिक है इनका, तो उससे ये आपके सामने कोई फेस मतलब फेस पे कुछ और पहन के आते हैं, एक मास्क, और ये अंदर से कुछ और है, ठीक है। और ये आपको शो नहीं करना चाहते कि इनकी ज़िंदगी में कितनी प्रॉब्लम्स हैं। वो प्रॉब्लम्स कहीं ना कहीं आपको इनकी बातों में लगती होगी, लेकिन आपको क्लियर कट कुछ भी नहीं बताते, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पे बिल्कुल लग रहा है। अगर आपसे मेल खाती है एनर्जी तो बिल्कुल आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं इफ़ यू want, ठीक है। अपने पार्टनर का साइन वगैरह, नाम वगैरह बताना चाहते हैं, ठीक है, बताइएगा ज़रूर, ठीक है। चलिए देख लेते हैं अभी इस वक्त क्या चल रहा है आप दोनों के बीच, ठीक है। ये तो हमने आपके पार्टनर की एनर्जीज देखी है, ठीक है। आप दोनों के बीच क्या चल रहा है वो हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। क्या चल रहा है दोनों के बीच, न्यूज़ बताएं मेरे व्यूअर जो देख रहे हैं उनके बीच और उनके पार्टनर के बीच क्या चल रहा है। फोर कार्ड्स लेंगे, टू आपकी एनर्जी और टू आपके पार्टनर की एनर्जी। ये दो कार्ड्स आपके लिए हैं, ओके, टू कार्ड्स आपके लिए हैं। Queen of cups and the magician, ये आपकी एनर्जी है। क्या चल रहा है वो हम देख रहे हैं, ठीक है। आपके पार्टनर के रिलेशनशिप को लेके क्या चल रहा है, आपके और आपके पार्टनर के, आपके पार्टनर की एनर्जी क्या है। एक और कार्ड चाहिए हमें, ओके। देखिए अगेन ब्रोकन हार्ट आया है यहाँ पे, ठीक है। डेविल, क्या चल रहा है देखिए। सबसे पहले यहाँ पे बता दूं मैं, यहाँ पे जब मैंने छोटे कार्ड्स निकाले थे उसमें भी एनर्जी यही आई थी कि कोई थर्ड पर्सन है, लेकिन थर्ड पर्सन का जिक्र करना मुझे अच्छा नहीं लगता, लेकिन यहाँ पे क्लियरली मुझे वही दिख रहा है, ठीक है। आपके पार्टनर, जैसे कि मैंने कहा पहले भी हार्ट ब्रेक हो चुका है इनका, संभल संभल के चल रहे हैं, अपनी जीवन में स्टेबिलिटी लाना चाहते हैं, ना सिर्फ अपनी करियर को बल्कि अपनी पर्सनल लाइफ को भी हील करना चाहते हैं, उसमें भी स्टेबिलिटी चाहते हैं, लेकिन स्टेबिलिटी आ नहीं रही। किसी से अटैचमेंट फील करते हैं, बच्चों का इशू है, किसी से ऑलरेडी मैरिड हैं, कोई ऐसा बंधन है, कार्मिक बंधन जिसको तोड़ के आपके पास नहीं आ सकते, ऐसी सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही है, ठीक है। यहाँ पे देखिए बॉटम में हैंगमैन बने हुए हैं, कोई एक्शन नहीं ले सकते, इनके हाथ पाँव बंधे हुए हैं, कुछ जकड़े हुए हैं, जिसके कारण कि कोई एक्शन लेने के उसमें नहीं है, मूड में नहीं है। चाहते दोनों एक दूसरे को, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। मेरे जो व्यूअर है उनकी एनर्जी क्या है, वो क्या चाहते हैं, मतलब रिलेशनशिप में आप क्या करना चाहते हैं। आप, आप चाहते हैं कि आप, आप कहीं ना कहीं आ, उनको प्यार, प्यार जताना चाहते हैं, उनको नर्चर करना चाहते हैं, उनकी केयर करना चाहते हैं। ये, ये सब आपके मन में है, ठीक है। ये आपके मन में क्या चल रहा है और उनके मन में क्या चल रहा है। आप, आपके मन में है कि उनकी केयर करना, उनकी देखभाल करना, एज ए पार्टनर उनकी केयर करना, ऐसा आप चाहते हैं। आप बहुत ज़्यादा उनको प्यार देना चाहते हैं क्योंकि आपको लगता है कि ये मेरे परफेक्ट पार्टनर है। यहाँ पे मैजिशियन की एनर्जी है, आप कुछ भी करके उनको अपनी ज़िंदगी में रखना चाहते हैं। आप उनको जाता हुआ नहीं देख सकते। वो अगर आपको एक बार ना भी कहते हैं तो आप, आपका मन थोड़ा संभालते हैं और फिर उनसे कुछ ऐसी बात करते हैं कि चलो ठीक है, बैलेंस कर लेते हैं सब कुछ। मतलब आप, आपकी एनर्जी मुझे ये लग रही है कि आप उन पार्टनर को छोड़ना नहीं चाहते किसी भी हालत में, ऐसा मुझे आपकी आपकी एनर्जी लग रही है। आप कुछ भी करेंगे, उनको मनाएंगे, कुछ ऐसा करेंगे कि वो हंस जाएंगे, इस तरह से बातें करेंगे, दोबारा कॉल मैसेज आप खुद होके करेंगे। मतलब आप एफर्ट्स लगाने में कमी नहीं कर रहे क्योंकि आपको ये पार्टनर चाहिए ही चाहिए, ऐसी मुझे आपकी एनर्जी लग रही है। अब आपके पार्टनर की देखें तो डेफिनेटली इनका आपके प्रति जो है जो है, लेकिन किसी कार्मिक पार्टनर से ये उलझे हुए हैं, किसी कार्मिक पर्सन के साथ हैं, ऑलरेडी मैरिड हैं और वहाँ पे इनका दिल टूटा हुआ है। ये चाह के भी वो बातें उनसे नहीं कर सकते जो कि ये कहना चाहते हैं। ना तो ये खुल के कह सकते हैं कि आप इनकी ज़िंदगी में हैं, ना ही ये कह सकते हैं कि आपको छोड़ना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे और भी इश्यूज़ होते हैं। थर्ड पार्टी को ही छोड़ना होता है तो बात दूसरी है, इसके अलावा भी बहुत सारी जिम्मेदारी होती है इंसान पे जो कि आसानी से नहीं छोड़ सकता, ठीक है। बहुत सारे प्रॉब्लम्स ऐसे होते हैं, डिवोर्स का कार्ड भी आया था हमारे पास, ठीक है। बहुत सारे प्रॉब्लम ऐसे ऐसे होते हैं जिनको आदमी सॉल्व नहीं कर पाता, लेकिन उनमें उलझा हुआ रहता है। ऐसे आपके पार्टनर की आ, बहुत बहुत डेविल एनर्जी है। देखिए डेविल क्या कहता है, डेविल एनर्जी किसी ऐसे बुरी तरह फंस जाना किसी चीज़ की जिससे बाहर आना परेशानी है। ये खुद ही बाहर आ सकते हैं लेकिन चाह कर भी आना नहीं चाहते, क्योंकि आने के लिए इनको बहुत सारे जो बंधन है वो उनको ज़बरदस्ती तोड़ना पड़ेगा। यानी कि <laughs> बहुत सारे ऐसे रिश्ते जो कि जैसे बच्चों का हुआ, जैसे कोई पेरेंट्स का हुआ, जैसे फैमिली मेम्बर्स को, सबको उनके थर्ड पार्टी के साथ छोड़ना पड़ेगा और ये इनके लिए बहुत ज़्यादा दुखदाई बन जाएगा। ये ऐसे टॉक्सिक रहना चाहते हैं लेकिन इस बंधन को नहीं तोड़ना चाहते, क्योंकि इस बंधन के साथ बहुत सारे ऐसे कनेक्शन हैं जो कि जुड़े हुए हैं। ये ये बात मैं बता रही हूँ, ठीक है। ओवरऑल देखिए आप दोनों की एनर्जी हैंगमैन बनी हुई है, आप दोनों स्थिति में स्टक हैं, कहीं आगे नहीं बढ़ रहा आपका रिलेशनशिप, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। और देखिए चाहते क्या है दोनों, चाहते यही हैं गाइस, चाहते दोनों एम्प्रेस की तरह, यानी कि अबंडेंस चाहते हैं, खुशियाँ चाहते हैं, अपनी खुद की डिज़ायर्स को पूरा करना चाहते हैं। लेकिन मैटर ये है कि दोनों ही उलझे हैं, कोई कुछ नहीं कर सकता ऐसा आपको लगता है दोनों को, दोनों स्टक महसूस करते हैं, कोई एक्शन दोनों के द्वारा नहीं हो रहा, बस स्थिति जहाँ है वहीं अटकी हुई है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं अब आपके रिलेशनशिप में अगर ये चल रहा है आपकी और आपके पार्टनर की एनर्जी, तो बिल्कुल आप ही की रीडिंग है, ठीक है। अच्छा साइन की बात कर लेते हैं, मैं साइन बताना भूल गई आपको। सबसे पहले कुछ बातें स्पेशल है, साइन बताऊं तो मैं जेमिनी यहाँ पे लग रहा है, कैप्रिकॉन को ही लग रहा है, ठीक है। इसके अलावा कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस और जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी है, ठीक है। यहाँ पे पाइसिस भी था, ठीक है, हैंगमैन। यहाँ पे कुछ नंबर फरवरी में किसी का बर्थ हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे मार्च भी लग रहा है किसी का बर्थ, और सिक्स नंबर जून में भी हुआ होगा। सिक्स नंबर आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, ओके, और टू नंबर किसी का बर्थ हो सकता है, और थ्री नंबर, ठीक है। ऐसे नंबर मुझे यहाँ पे दिख रही दिखाई दे रहे हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आप देखते हैं उनके करंटली क्या सोच रहे हैं और फिर भविष्य में क्या करना चाहते हैं, ये भी देखेंगे। सबसे पहले मैं करंट वाले कार्ड निकालना चाहूँगी। Guys wait a minute, currently ये आपके पार्टनर आपके लिए क्या सोच रहे हैं, फीलिंग्स क्या हैं करंटली।
Wait a minute guys. Okay, ये जो भी पार्टनर आपके लिए क्या सोच रहे हैं करंटली वो देखते हैं। करंटली क्या सोच रहे हैं यूनिवर्स बताएं। करंटली क्या चल रहा है इनके दिमाग में, करंटली क्या सोच रहे हैं। ओके, एक कार्ड आ चुका है हमारे पास, टेन ऑफ पेंटिकल्स। सॉरी मैंने गलत रखा है इसको, टेन ऑफ पेंटिकल्स। और क्या सोच रहे हैं यूनिवर्स बताएं। करंटली मेरे व्यूअर के लिए क्या सोच रहे हैं, wheel of fortune. Okay, currently क्या सोच रहे हैं। एक कार्ड और आ गया हमारे पास, two of wands. Okay guys, देखिए बॉटम में नाइट ऑफ वॉन्ड्स। ये आपसे बहुत ज़्यादा पैशनेट है। जैसे कि यहाँ पे 44 का कार्ड था, वुमेन होल्डिंग अ हार्ट। यहाँ पे बहुत कुछ ऐसा है आपके पास, आप, आप इंडिपेंडेंट हैं और बहुत कुछ अच्छा कर रहे हैं। यहाँ पे आपसे पैशनेट बहुत हैं, आपके पास आना चाहते हैं। अगेन यहाँ पे Taurus, Virgo, Capricorn, wheel of fortune में सारे साइंस आ जाते हैं, एरीज, लियो, सेजिटेरियस। और ये भी यहाँ पे ये देखिए ओवरऑल क्या सोच रहे हैं, आपके पास पैशनेट होके आना चाहते हैं, आपको एक ऑफर देना चाहते हैं। बहुत जल्द ये इन एंड आउट करेंगे, लेकिन फिर भी आपके पास आना चाहते हैं, ये आपको गंवाना नहीं चाहते। ज़िंदगी में एक आप इनके गोल्डन कॉइन हैं, ठीक है। आपके आपके लिए रिस्क लेना चाहते हैं, कोई कोई ऐसा ऐसा मुकाम देना चाहते हैं आपको जिस पे ये सो, बिना सोचे समझे किसी की भी परवाह किए बिना आपके लिए कोई कदम उठा सकें, ऐसा करना चाहते हैं कुछ। ये बहुत पैशनेट है आपसे और डेफिनेटली आपको खोने से भी डरते हैं। यहाँ पे देखिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, आपके साथ <clears throat> करंटली क्या चाहते हैं। सबसे पहले मैं बताऊं कि यहाँ पे ये, ये डेस्टाइन कनेक्शन इनको मालूम होता है कि आप इनकी डेस्टिनी से कहीं नहीं जा सकती। ये बिल्कुल श्योर श्योर इनके कार्ड्स में लग रहा है। गाइस मैं थोड़े से कार्ड्स को और भी थोड़ा सा शिफ्ट करूँगी ताकि आपको कार्ड्स दिखे। ओके ओके गाइस, <clears throat> यहाँ पे देखिए ये क्या चाहते हैं। ये डेफिनेटली ये इनको लगता है कि आप इनके भाग्य में हैं, आपसे इनकी अगर फैमिली बनेगी तो डेफिनेटली बनेगी। इवन ये खुद मैरिड हैं तो उसको संभालना ज़रूरी है, वहाँ पे इनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ऐसा ही सोच रहे हैं। डेफिनेटली करंटली क्या सोच रहे हैं, अपने फाइनेंस को ग्रो करके आ, अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। डेफिनेटली उनकी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है उसको निभाना चाहते हैं। यहाँ पे देखिए करंट एनर्जी में अटैचमेंट आया था हमारे पास, हार्ट ब्रोकन ही चाहकर भी आपके लिए कुछ नहीं कर सकते, ऐसा इनको फील होता है। लेकिन कहीं ना कहीं आपकी आप इनके डेस्टिनी में रहेंगे, ये इनको बात पक्का पता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए टेन टेन की एनर्जी दो बार आई है, बहुत कुछ कंप्लीट होने वाले हैं इनकी लाइफ से, ये बहुत कुछ आ, अलग करने वाले हैं। मुझे यहाँ पे करंट फीलिंग्स भी लग रहा है बहुत कुछ चेंज आने वाला है यहाँ पे आपके भाग्य में, आपके रिलेशनशिप में या आपके पार्टनर के जीवन में बहुत कुछ चेंज होने वाला है। यहाँ पे डेस्टिनी इनका साथ देगी और ये कोई डिसीजन लेने के लिए बहुत एज पे खड़े हैं, यानी कि बहुत इनको गले तक आ गया है कि ये दो चीज़ों में से एक को चूज़ करें, ठीक है। इनके करंटली क्या सोच रहे हैं कि दो चीज़ें हैं इनके जीवन में जिनके बारे में ये डिसीज़न लेना चाहते हैं। अभी तक इन्होंने डिसीज़न नहीं लिया, लेकिन अब भाग्य डेस्टिनी करवाएगी इनसे डिसीज़न, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। और इनको खुद को भी लगता है कि चीज़ें अपने आप हो तो सही है, भगवान की कृपा से हो तो सही है। ये भगवान को या डिवाइन पे विश्वास करते हैं, डेफिनेटली धार्मिक व्यक्ति होंगे और इन्होंने सब कुछ भगवान पे छोड़ दिया है।
इनको लगता है कि डेस्टिनी आपसे मिलाएगी तो डेफिनेटली मिला के रहेगी, ठीक है। और ये कोई डिसीजन पे आना चाहते हैं, ये बिल्कुल एज पे खड़े हैं जब ये इनको कोई डिसाइड करना ही पड़ेगा, तो ऐसी स्थिति में इनको भाग्य साथ देगा और ये कोई डिसीजन आपके लिए ले पाएंगे, ठीक है। आ, आप देखते हैं इनके नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। और इसीलिए देखिए नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, अभी आपसे कोई कमिटमेंट नहीं करेंगे लेकिन डिसीजन आपके लिए होगा, ऐसा मैं यहाँ पे कहूँगी, ठीक है। चलिए देखते हैं next seven days में इनके एक्शन क्या रहेंगे। तो आपके जो रिलेशनशिप में क्या चल रहा है वो हमने देख लिया, अब क्या हो सकता है next seven days में वो हम एक्शन देख रहे हैं, ठीक है। क्या हो सकता है यूनिवर्स बताइए, next seven days में क्या हो सकता है। चैरियट, हम एक्शन की बात कर रहे थे और सबसे पहले चैरियट का कार्ड सबसे major, wow guys, ace of cups, chariot, wow guys, मैं कैसे मतलब इनको कैसे इग्नोर कर पाए हम पत्तों को, ये समझ नहीं आती, ठीक है। देखते हैं और एक और कार्ड चाहिए हमें, कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं गाइस इतने पॉजिटिव कार्ड के बीच में। चलिए देखते हैं, death again major card, major arcana guys, देखिए डेथ कार्ड, और बॉटम में हम देख लेते हैं, देखिए हर्मिट। ये बहुत वाइज चलेंगे गाइस, बहुत बुद्धिमानी, बहुत चतुराई से काम करने वाले हैं। इनको लगता है कि एक एक कदम फूंक के रखें next seven days में क्या होने वाला है। मुझे लगता है कि रिसेंटली आपके कुछ आ, कुछ ना कुछ आपने वार्निंग दी है या फिर इनका जो हार्ट ब्रेक दिया है उससे इनको डिसीज़न लेना पड़ रहा है, ये किसी की नहीं सुन रहे और डेफिनेटली next seven days में कुछ ऐसा होने वाला है, मेजर होने वाला है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। देखिए तीन कार्ड मुझे यहाँ पे कह रहा है कि इनमें जो बदलाव आएगा किसी चीज़ के कारण, मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ ऐसा इंसिडेंट होगा जिसके कारण इनको कोई डिसीज़न लेने के लिए आप मतलब जैसा कि मैंने कहा एज पे खड़े हैं, इनको डिसीज़न लेना ही पड़ेगा, लेकिन उसको पोस्टपोन करते जा रहे हैं। लेकिन कुछ ऐसा होगा कि हैंड टू हैंड डिसीज़न ले लेंगे, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। देखिए सबसे पहले आपके लिए ये डिसीज़न लेंगे उसका मैं कैसे बता रही हूँ। देखिए यहाँ पे देखिए चैरियट का कार्ड है, इनको इनके और आप में फैमिली बैकग्राउंड बिल्कुल अलग हुआ, धार्मिक जो बातें होती है वो बिल्कुल अलग होगी, आप में कास्ट का इशू हो सकता है, आपके फैमिली मेम्बर नहीं मान रहे ये भी हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें डिफरेंस डिफरेंट लग रही है, ठीक है। और यहाँ पे बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हैं जिनको कि मनाना इनको नामुमकिन लगता है, बहुत सारे लोग, ठीक है। लेकिन ये फिर भी फिर भी क्या करेंगे, कुछ ऐसा मुकाम आएगा next seven days में कि कुछ कर गुजरेंगे, ठीक है। ये वॉरियर बन जाएंगे। आप अपने पास रखो अपनी समस्याएं पूरे परिवार को, जैसे कि ये एक्सप्लेन करेंगे, वो मैं चीज़ें बता रही हूँ। आप अपनी प्रॉब्लम्स को अपने पास रखिए, अपनी एडवाइस को अपने पास रखिए, जो मुझे करना होगा वो करूँगा। तो ऐसी पोजीशन में एक वॉरियर आता है जबकि वो बिल्कुल ऐसे पीक पॉइंट पे आ जाता है कि अब मैं किसी की नहीं सुनूंगा, मेरी मर्जी करूँगा। तो वो एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है वॉरियर की। <laughs> ये वॉरियर बन के सब चीज़ों को नज़रअंदाज करके ये कुछ एक्शन लेंगे। और ये एक्शन क्या होगा गाइस, एस ऑफ कप्स का एक्शन होगा। आपसे एक नई प्यार की शुरुआत होगी जिसमें कि आपको बहुत से लोगों को कमिटमेंट मिल सकता है। कमिटमेंट का मतलब ये कि नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई थी गाइस, ये इन एंड आउट तो फिर भी होंगे, ये एकदम से किसी को इस तरह से नहीं छोड़ सकते क्योंकि रेस्पॉन्सिबल पर्सन है। लेकिन जो भी हैं ये ये आपके लिए एक नई शुरुआत करने वाले हैं। आपके रिलेशनशिप में नो कॉन्टैक्ट है, जो भी सिचुएशन है उसमें ये आपको श्योरिटी देंगे कि मैं आपका ही हूँ, इस तरह से कोई बातें होंगी, ठीक है। यहाँ पे कम्युनिकेशन हो सकता है, आपसे मिलने आ सकते हैं, बहुत सारी बातें। मुझे नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन नहीं दिख रही, लेकिन खुद की प्रॉब्लम से लोग परेशान हैं। ये जो पर्सन है आपके, ये खुद की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लगा। इसीलिए आपको टाइम नहीं दे पा रहे और इसीलिए फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं कि किसी बात को लेके इनको जो सॉल्यूशन नहीं मिलता उससे आदमी पजल हो जाता है। उस तरह की एनर्जी मुझे दिख रही है। और आपसे कुछ नहीं है गाइज, आप अपने मन में अगर कुछ नाराज़ हैं तो फिर आपकी इच्छा है। यहाँ पे आपसे कुछ नहीं है, आपसे एक नई शुरुआत करेंगे। जो इनका मूड बहुत ख़राब हो रहा था वो चेंज होगा। ये बदलाव सिर्फ आपके कारण ही आ रहे हैं, क्योंकि आप इनसे जब बात करते हैं तो ये हील होते हैं। इनको लगता है कि आपको कोई मतलब ऐसे इशू नहीं है जो कि आप <laughs> गाइज आप लड़का लड़की कोई भी हो सकते हैं, लेकिन आपके लिए आपके पार्टनर ऐसा सोचते हैं कि कितने खुश मिजाज हैं। आप जब किसी से बात करते हैं उसमें भी पॉजिटिविटी आ जाती है और कभी भी नेगेटिव नहीं सोचते हैं। तो ऐसी एनर्जी में ये आपकी तरह बनना चाहते हैं और इनमें देखिए बदलाव का कार्ड है ये। ये किसी चीज़ का एंड कर देना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में से। जो समस्याएँ हैं, अब वो समस्या किसी भी तरह की, जो इन, जिस जिस बात ने इनको पज़ल किया हुआ है, उस बात को ये एंड करके आपके पास आना चाहते हैं। सबसे बड़ी बात है कि इनमें ट्रांसफॉर्मेशन आ रहे हैं, बदलाव आ रहे हैं, जिससे आदमी फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है कि बदलाव चाहता नहीं फिर भी बदलाव आ रहा है। तो ये चीज़ें, ये अंदरूनी बदलाव होता है और जिसके कारण आदमी वो बदलाव से घबराता है। अगर आप भी आप भी अगर सोचें इस बात को तो बहुत डीप बात है ये। डेथ कार्ड बहुत मेजर आर्काना होता है और इसका काफ़ी डीप मतलब होता है। इसका देखिए थोड़ी देर चाहे अपनी वीडियो बड़ी हो जाए, लंबी हो जाए, लेकिन मैं इसको एक्सप्लेन ज़रूर करूँगी आज। गाइज़ यहाँ पे डेथ कार्ड क्या बताता है? अब आप भी सोचिए कि अगर आपको कहा जाए कि नहीं आप बिल्कुल चेंज हो जाओ, तो आपके चेंज होने के लिए रेडी हैं? आपको कहा जाए कि आप यहाँ नहीं आ, किसी और घर में रहो, किसी और पर्सन के साथ रहो, किसी और की समस्याओं का समाधान करो, तो ये आपके लिए बिल्कुल ईजी नहीं होगा। हालाँकि आप मन से चाहेंगे कि ये बदलाव आप में आए, लेकिन एकदम से अंदरूनी तरह से बिल्कुल घर शिफ्ट होना, किसी और वातावरण में चले जाना, किसी और के प्रति अपनी फीलिंग्स को दर्शाना, ये बहुत बहुत बड़ी बातें होती हैं। एक एक जनरल वे में हम अपने बदलाव को, जैसे आपसे कहा जाए कि कि नहीं आपकी कास्ट चेंज कर लो, तो ये बहुत बड़ा बदलाव है गाइज। ये कोई ऐसे जनरली नहीं की जाती बातें, किसी को डिवोर्स दे दो, ये ये जनरली नहीं की जाती। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन जो आता है वो आदमी को अंदर से <laughs> पूरी तरह झकझोर देता है, यानी कि बदलाव के लिए तैयार नहीं होते, लेकिन ईश्वर उनको ऐसी शक्ति देता है कि वो धीरे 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 उस बदलाव के कारण, हालाँकि गुस्सा और एंग्जाइटी रहती है, लेकिन वो धीरे धीरे बदलाव से गुजरते हैं। तो ये बदलाव आपके पार्टनर में आने वाला है next seven days में, ये किसी की नहीं सुनेंगे, ये अपने आप की करेंगे। और डेफिनेटली इनके कार्ड्स में चैरियट, यानी कि वो चीज़ दिख रही है मुझे कि एक वॉरियर की तरह लड़ते हुए आगे बढ़ना, ठीक है। तो ऐसी एनर्जी मुझे, और जीत के आना गाइस, सबसे बेस्ट है जीत के आना। तो आपके रिलेशनशिप में आपको जो मुकाम है उससे एक स्टेप आप आगे बढ़ के जीत की ओर जाएंगे, ऐसा मैं यहाँ पे कहूँगी। और दी हर्मिट एक बहुत बहुत वाइज पर्सन है। अगर ये चुप है ना गाइस, इसके बाद भी देखिए स्टार कार्ड, और उसके बाद भी देखिए आप किंग ऑफ कप्स, और मैं क्या कहूँ गाइज, ये हर्मिट मोड में इसीलिए आपसे बातचीत नहीं करे, गुस्से में है, तो ये अपनी समस्याओं का समाधान ढूंढ रहे हैं, एक अंधेरे में रोशनी की किरण ढूंढ रहे हैं जिससे कि आपको आपको अप्रोच कर पाए, आपसे ही हील होते हैं। आप इनकी, आपसे इनको बहुत सारी आशाएं हैं कि आप इनकी ज़िंदगी में एक सितारों की चमक की तरह आएंगे। और डेफिनेटली ये जो कार्ड होता है रिकन्सिलेशन का कार्ड होता है। किंग ऑफ कप्स डेफिनेटली एक प्योर प्यार को बताता है जो कि बिल्कुल जेन्युइन फीलिंग्स वाला। और डेफिनेटली देखिए इसके बाद फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है हमारे पास। यहाँ पे ये आपसे मैरिज या कमिटमेंट कर सकते हैं आगे आगे जाके, यानी कि लॉन्ग टर्म में आपके साथ कोई कमिटमेंट आ सकता है इनका डेफिनेटली, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। ये पास में जो भुगत चुके हैं उसको दोबारा फेस नहीं करना चाहते, इसीलिए बहुत ज़्यादा संभल के चल रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे करना पड़ेगा। और किसी को अगर अपनी ज़िंदगी से एंड करना है तो उसके बारे में भी अभी नहीं सोच रहे, बदलाव से गुजर रहे हैं जिसके कारण ये किसी को भी अपनी ज़िंदगी से बाहर निकाल सकते हैं। ये आप नहीं बल्कि वो है जो कि इनको हार्ट ब्रेक देता है, ठीक है। आप अपनी खुशियों के लिए जीना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। एस ऑफ कप्स, यहाँ पे वुमेन होल्डिंग अ हार्ट और यहाँ पे हर्मिट, ये सब चीज़ें, या व्हील ऑफ फॉर्चून गाइज आपकी रीडिंग क्या है मैं क्या ही बताऊँ, ठीक है। तो ये थी आपकी रीडिंग, ये आपकी पार्टनर के एक्शन थे। डेफिनेटली कुछ ना कुछ मेजर होने वाला है seven days में। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आ रही है आपके आपके सिचुएशन से मैच खा रही है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। आ, मैं कुछ मैसेजेस ले लेती हूँ गाइज़, आपके पार्टनर की तरफ से आपको क्या मैसेज है, ठीक है। सिचुएशन आपकी ऐसी है तो बिल्कुल आपसे मैच करेगी रेटिंग, ओके। चलिए देखते हैं क्या मैसेज है आपके पार्टनर के। अच्छा गाइज़, तो मैं ऐसे ही निकालूंगी क्योंकि मुझे लगता है कि ये शफल करना बहुत मुश्किल है, ठीक है। चलिए देखते हैं, जो मेरे हाथ में आएगा वो मैं ले लूँगी, ठीक है। ये ब्राउन ब्राउन कलर आ रहे हैं, एक ग्रीन कलर एक येलो कलर भी ले लेते हैं, ठीक है, ओके, काफ़ी होंगे। चलिए देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज है आपके पार्टनर की तरफ से। सबसे पहले कैंसर प्लस लिब्रा आप हो सकते हैं, आपके पार्टनर का आपका साइन हो सकता है। तेरी बातों में भी नशा है, तो आप जब बात करते हैं तो ये हील होते हैं, मैंने कहा ना सोलमेट, सोलमेट हो सकते हैं आप एक दूसरे के, ठीक है। डोंट एंड अप थिंग्स, तो इनकी पोजीशन या फिर इनकी जो सिचुएशन है उसको देख के आप चीज़ों को एंड मत कीजिए, ये कह रहे हैं, ठीक है। इनकी ज़िंदगी में तो बहुत सारी प्रॉब्लम चलती रहेगी और चलती रहेगी तो कोई दिक्कत नहीं है। <laughs> Do not hide your feelings, तो अपनी जो अपनी जो फीलिंग्स है उसको हाइड मत कीजिए, ये कह रहे हैं, ठीक है। You are always in my thoughts every time, हमेशा हर वक्त आप इनके दिमाग में रहते हैं। I can not tell you my situation, देखा मैंने कहा था ना गाइस, ये अपनी सिचुएशन ना तो आपको बता पा रहे हैं और अंदर अंदर गुस्सा, गुस्से में और किसी से भी बात करते हैं तो वो गुस्सा नज़र आता है इनकी बातों में, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। ये आपसे नहीं बल्कि अपनी लाइफ से परेशान है, अपने फैमिली मेम्बर्स या कुछ भी जो भी इशू हैं। ले जा मुझे साथ तेरे, मुझको ना रहना साथ मेरे, गाइस ये सॉन्ग है, आप सुनिएगा ज़रूर।
ओके, हम तुम्हें चाहते हैं ऐसे मरने वाला कोई ज़िंदगी चाहता है ऐसे। ओके गाइस, बहुत प्यारा सॉन्ग है। डू नॉट फॉरगेट मी, आप इनको न मत भूलिए, ठीक है। तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता है। ओके, तो ये आपके लिए लास्ट मैसेज था कि आपके साथ टाइम स्पेंड करना इनके लिए बेस्ट टाइम होता है। <laughs> तो गाइज़ ये रीडिंग थी आपकी, आपसे कुछ भी पसंद आया, मैच किया तो लाइक दीजिएगा, फिर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा क्या चीज़ आपको अच्छी लगी और किस टॉपिक पे आपको रीडिंग चाहिए ये भी मुझे सजेस्ट कीजिएगा, ठीक है। मेरी मंथली रीडिंग बारी बारी से अपलोड होती जा रही है, वो भी चेक कीजिएगा, ठीक है। Thank you so much for watching my video. I will see I will see in my next reading. Bye bye guys.